स्टार्ट करते हैं Dictyostelium discoideum. तो इसके बारे में आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ये बिलोंग करता है Amoebozoa, प्रोटिस्ट सुना होगा, तो ये उसी मतलब एक तरीके से यूकैरियोट की कैटेगरी में रखा जाएगा, तो प्रोटिस्ट में बिलोंग करता है। तो प्रोटिस्ट ना तो वो एनिमल किंगडम में एक्चुअल में आते हैं, ना तो वो प्लांट में आते हैं, वो एल्गी और इनवर्टिब्रेट्स के जैसे कुछ दिखते हैं, तो इसलिए इनको हम लोग प्रोटिस्ट में या Amoebozoa कहते हैं, या आप कह सकते हैं अमीबा की तरह कुछ कुछ इसका बिहेवियर होता है। और ये बेसिकली इनको हम लोग slime mould बोलते हैं, ठीक है। वैसे तो देखिए slime mould हम लोग फंगस को आ, मोल्ड बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है ये फंगस इसको नहीं कहेंगे, ठीक है। ये slime mould इसको ज़रूर बोला जाता है, लेकिन ये फंगस नहीं होता है। अब अगर हम लोग इसकी बात करें तो आपको जैसे पता है कि जब यूकैरियोट्स में मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनते हैं तो कैसे बनते हैं, वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की एक सेल होती है, एक सेल से दो सेल डिवाइड करके इस तरह से सेल बनते बनते एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन जाता है। लेकिन यहाँ पे जो ये Dictyostelium discoideum है, ये एक तरीके से यूनिसेलुलर फॉर्म में भी रहता है और मल्टी सेलुलर फॉर्म में भी रहता है, लेकिन ये मल्टी सेलुलर फॉर्म इस तरीके से नहीं बनाता है। ये मल्टी सेलुलर फॉर्म मीन्स की एक इसका अलग मीन्स मेथड है, भी हम बताते हैं कि ये क्या करता है, क्या बिहेवियर शो करता है जिससे ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनता है। तो बेसिकली ये क्या है, ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जो डिराइव होता है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म से, ऑल्सो कॉल्ड slime mould इसको कहते हैं। It is not a mould nor itly it is a consistently slimy, मतलब कि ऐसा भी नहीं है कि हर समय ये स्लाइमी हो और ऐसा भी नहीं है कि मोल्ड भी नहीं होता है और कंसिस्टेंट स्लाइमी नहीं होता है। कुछ एक टाइम ऐसा होता है जिस समय ये स्लाइमी होता है, ठीक है। वो क्या टाइम होता है हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे। It is a best think of Dictyostelium as a social amoeba, ठीक है। इसको social amoeba की कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। और बेसिकली ये जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं ये पार्ट टाइम इनको कहा जाता है, पार्ट टाइम मल्टी सेलुलर organism, क्योंकि ये अपनी लाइफ साइकिल में ऐसा नहीं होता है कि हर समय ये मल्टी सेलुलर फॉर्म में रहते हैं, ये कुछ समय अपनी लाइफ साइकिल के टाइम में ही आ, क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, तो इसलिए इनको कहा जाता है part time multi cellular organism. और social amoeba की तरह बिहेव करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है और इसमें एसेक्सुअल साइकिल होती है, सॉलिटरी होते हैं, हैप्लॉइड अमीबा होते हैं। जब जब मीन्स कि जब ये यूनिसेलुलर के फॉर्म में रहते हैं, तो इनको कहा जाता है मिक्सो अमीबा, ठीक है। क्या कहा जाता है, मिक्सो अमीबा या फिर social amoeba, ठीक। जब ये किस फॉर्म में रहते हैं, हैप्लॉइड अमीबा के फॉर्म में रहते हैं। They live on decaying, ये किस तरह से मीन सर्वाइव करते हैं, लॉक्स ऑफ ईटिंग बैक्टीरिया को फीड करते हैं और बाइनरी फिजन के थ्रू ये रिप्रोड्यूस किए जाते हैं, ठीक। अब इसके बाद तो इनमें सोशल बिहेवियर होता है, मीन्स कि ये एक तरीके से आ, क्या शो करते हैं अभी हम आगे आपको बताएंगे। इसमें देखिए क्या होता है कि जब जब सपोज कि जो जिसको हम लोग कहते हैं मिक्सो अमीबा, मिक्सो अमीबा, ठीक है। मिक्सो अमीबा क्या करते हैं कि सपोज कि ये मिक्सो अमीबा फीडिंग कर रहे हैं और फीडिंग करने के बाद एक टाइम ऐसा आएगा कि अगर न्यूट्रिएंट की सप्लाई या न्यूट्रिएंट एग्जॉस्ट हो जाएगा, न्यूट्रिएंट की कमी हो जाएगी, तो उस समय ये जो मिक्सो अमीबा होते हैं जो कि हैप्लॉइड फॉर्म में रहते हैं, ये मिक्सो अमीबा क्या करते हैं, मीन्स कि एक तरीके से जुड़ने लगते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, when the exhausted their foods, ten thousand myxo amoeba क्या करते हैं, ये ज्वाइन करते हैं और ज्वाइन करके एक स्ट्रीम लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं और फिर वहाँ पे एक सेंट्रल पॉइंट भी बनता है। अभी हम लोग अभी डायग्राम में देखेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में आएगी। हम्म, तो यहाँ पे देखिए हम सीधे ही डायग्राम पे ही जाते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये यहाँ पे क्या है कि ये, ये आपको मिक्सो अमीबा दिख रहे हैं, जो कि आपको यहाँ पे इस तरह का स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये क्या है, ये मिक्सो अमीबा, ये हैप्लॉइड आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये क्या है, ये मिक्सो अमीबा है। अब सपोज कि यहाँ पे अभी मीन्स कि फूड बहुत था इनकी फीडिंग करने के लिए, तो ये अपना फूड को लेके मीन्स अपना आ, सारा काम कर रहे हैं। लेकिन फिर एक टाइम ऐसा आया कि स्टारवेशन वाली कंडीशन आ गई। जब स्टारवेशन वाली कंडीशन आती है तो ये मिक्सो अमीबा कुछ इस तरीके की स्ट्रीमिंग लाइक स्ट्रक्चर के थ्रू जुड़ते जाते हैं। हम्म, अब ये स्ट्रीम कैसे बनता है, ये किस तरह से जुड़ता है, ये हम लोग अभी आगे बात करेंगे। तो ये क्या है कि स्ट्रीमिंग लाइक स्ट्रक्चर से जुड़ता जाता है और ऐसे एक के ऊपर एक पाइल जैसा स्ट्रक्चर बनता जाता है, ठीक है, टॉप पे पाइल जैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो ये एक इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है। हम्म, अब ये देखिए क्या है कि ये सिंगल सिंगल जो मिक्सो अमीबा थे ये सब जुड़ के इस तरह से स्ट्रक्चर बना रहे हैं। और ये कब होता है, ये Aggregation, ये Aggregation मिक्सो अमीबा का six hour after starvation, means कि जब स्टारवेशन हो गया तो फोर टू सिक्स आवर्स में ऐसा Aggregation होने लगता है। Aggregation होने के बाद जब नाइन आवर्स होते हैं तो उस समय और भी जुड़ जाते हैं, ठीक है, जुड़ते रहते हैं, मिक्सो अमीबा जुड़ते रहते हैं और एक बिग साइज का स्ट्रक्चर बना लेते हैं। फिर ये एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाएंगे, मीन्स कि यहाँ पे देखिए इस तरह से ये मीन्स एराइज हो रहा है इसका स्ट्रक्चर, तो इसको कहा जाता है टाइट एग्रीगेट्स, इसको कहा जाता है टाइट एग्रीगेट्स, ठीक है। अब ये जो एग्रीगेट्स बन रहे हैं, हम्म, इसके बाद तो इस ये वाले प्रोसेस में देखिए क्या हो रहा है, एक तरीके से सारे जो मिक्सो अमीबा हैं वो आके यहाँ पे गैदरिंग कर रहे हैं, तो इस वाले प्रोसेस को कहा जाता है Aggregation. इस वाले प्रोसेस को क्या कहा जाता है, Aggregation. अब इसके बाद Aggregation के बाद फिर 15 आवर्स पे क्या होता है कि जो ये एग्रीगेट करके मीन्स ये बना हुआ है स्ट्रक्चर, मीन्स कि देखिए ये क्या है, ये यूनिसेलुलर थे, अभी ये सब जुड़ते जा रहे हैं। तो हमने जैसा बताया ना कि यहाँ पे जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनता है वो जो बेसिकली तो हम लोगों ने ऐसा ही देखा ना कि एक सेल से ही मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनता है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे एक एक सेल्स बहुत सारे जुड़ जुड़ के मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बना रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो ये स्ट्रक्चर बन रहा है, ये माउंट का स्ट्रक्चर बन रहा है, अभी हम दिखा रहे हैं माउंट बन रहा है। तो ये स्ट्रक्चर जो बन रहा है ये एक, ये इस यूनिसेलुलर सेल से मिलके मिक्सोअमीबा जुड़ के इस तरह का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। ये स्ट्रक्चर बनाते जा रहे हैं और ये इस स्ट्रक्चर में जब 15 आवर्स होते हैं तो इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है स्लग या स्यूडोप्लाज्मोडियम। क्या कहा जाता है? स्लग या स्यूडोप्लाज्मोडियम। और इसमें एक तरीके से एनिमल लाइक मूवमेंट होता है, जो ये स्ट्रक्चर है इसमें एनिमल लाइक मूवमेंट होता है। और स्लग का मतलब होता है कि कोई ऐसा एनिमल जिसके कोई लेग ना हो, सॉफ्ट टाइप का एनिमल हो जिसके कोई लेग ना हो। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि सॉफ्ट एक इसका मीन्स स्ट्रक्चर होगा और इसमें कोई लेग नहीं होगी, तो उसको स्लग बोला जाता है। तो स्लग, और इसमें मूवमेंट कैसा होता है? एनिमल लाइक, मीन्स कि एक तरीके से मीन्स क्या करेंगे, स्लिपरी टाइप का मूवमेंट होगा। फिर इसके बाद क्या है कि जब 16 आवर्स होते हैं तो फिर क्या होता है कि जब जब ये डार्क में होता है तो ये डिफ्रेंशिएट होता है। डार्क में जब होता है तो डिफ्रेंशिएट होता है, डिफ्रेंशिएट होके ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनाता है। हम्म, एक एंटीरियर स्ट्रक्चर बनता है और एक यहाँ पे पोस्टीरियर स्ट्रक्चर बनता है। फिर जब 17 आवर्स पे ये पहुंचता है तो फिर ये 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 वाला स्ट्रक्चर बना लेता है, ठीक है, इतना ये डिफ्रेंशिएट होते जा रहा है। और फिर इसके बाद ये फ्रूटिंग बॉडी बनाता है। तो फ्रूटिंग बॉडी का मतलब कि जो स्पोर्स बनाएंगे, फ्रूटिंग बॉडी का मतलब जो स्पोर्स बनाएंगे, और उन स्पोर्स को कैरी करने के लिए एक स्टॉक होता है, इस फ्रूटिंग बॉडी को कैरी करने के लिए एक स्टॉक होता है। तो दो चीज़ें बनती हैं, कुछ बनती है स्टॉक सेल्स जो कि होती है सोमैटिक, और कुछ होती है spore cells. Stalk cells somatic cells हैं जो कि आगे चल के डीजनरेट हो जाते हैं, मतलब उनका कोई काम नहीं होता तो वो डीजनरेट हो जाते हैं। फिर यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि 24 आवर्स के बाद स्पोर्स रिलीज होते हैं, और स्पोर्स रिलीज कैसे होते हैं? जब ये अमीबा मीन्स की जो भी स्ट्रक्चर बना इसकी हैचिंग होती है। फिर से यहाँ पे अगर फूड है तो फिर एज it is ये अपना ऐसे ही इंडिविजुअली लाइफ लिव करेंगे। इसके बाद फिर जैसे ही फूड एग्जॉस्ट हुआ फिर से ये यही काम, तो ये साइकिल ऐसे चलता रहता है। इस प्रोसेस को कहा जाता है एग्रीगेशन, क्योंकि यहाँ पे मिक्सोअमीबा क्या कर रहे हैं, एग्रीगेट कर रहे हैं। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे स्लग क्या कर रहा है, माइग्रेशन कर रहा है। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है माइग्रेशन। कल्मिनेशन मतलब कि जब कल्मिनेशन का मतलब होता है लास्ट स्टेज या टर्मिनल स्टेज, तो यहाँ पे एक तरीके से क्या हो रहा है कि डिफ्रेंशिएशन हो रहा है, दो तरह के सेल्स बन रहे हैं, स्पोर सेल्स बन रहे हैं और स्टॉक सेल्स बन रहे हैं। स्पोर सेल्स क्या करेंगे, आगे चल के स्पोर बनाएंगे, स्टॉक सेल्स एक सपोर्ट करते हैं फ्रूटिंग बॉडी को, बाद में ये डिजनरेट हो जाते हैं। तो ये इसका मीन्स की सोशल साइकिल है। इसमें क्या है कि जब अभी फूड है तो ये अपना इंडिविजुअली लाइफ कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही फूड की मतलब एग्जॉस्ट हुआ वैसे ही ये क्या कर रहे हैं, एक सोशल बिहेवियर शो कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि ये एक तरीके से जुड़ जा रहे हैं, जुड़ के एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट कर रहे हैं। और फिर ये तब तक रहते हैं जब तक कि ये वाली स्ट्रक्चर तब तक रहती है जब तक कि फूड फिर से जब सप्लाई मिलती है तो फिर ये वापस मिक्सोअमीबा के फॉर्म में मीन्स आ जाते हैं। तो ये इसका साइकिल होता है। But pile atop another to produce a conical mound, एक कोनिकल माउंट का स्ट्रक्चर बनता है जो कि आपने यहाँ पे देखा, ये कोनिकल माउंट बन रहा है। हुँ? फिर इसके बाद क्या होता है, they arise the top of this mound the and tight aggregate bends over produce a migrating slug, और एक माइग्रेटिंग स्लग बनता है जिसके फ्रंट में एक टिप होता है। जब माइग्रेटिंग स्लग बनता है तो उसके जो इनिशियल एंड होता है यहाँ पे क्या होता है, एक टिप बनता है, ठीक है। माइग्रेटिंग स्लग के आगे एक टिप होता है और वो टिप कब बनता है, जब ये डार्क में होता है, लेकिन जैसे ही ये लाइट में एक्सपोज होता है ये डिफ्रेंशिएशन होना बंद कर देता है, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, the slug pseudo plasmodium और grex two to four millimetre long and encased in slimy sheath. मतलब कि अब जब ये वाले स्ट्रक्चर में ये आ चुका है, इस वाले स्ट्रक्चर में आ चुका है, तो ये एक तरीके से स्लाइमी मीन्स मटेरियल के अंदर इनकेस है। तो जब मिक्सोअमीबा के फॉर्म में तो उस समय वो स्लाइम के फॉर्म में नहीं होंगे, लेकिन जब ये इस फॉर्म में है तो ये स्लाइम इनकेस किस में होते हैं, स्लाइमी उसमें होते हैं, मतलब एक इनकेसिंग होती है, मतलब चारों तरफ स्लाइमी का सब्सटेंस होता है। और इनकी जो साइज होती है वो जैसे यहाँ पे लिखा है कि टू टू फोर मिलीमीटर होती है। इसके बाद अगर हम लोग यही लाइफ साइकिल जो हमने अभी आपको बताई है उसी के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है कि haploid spore give rise to myxoamoeba, जो मिक्सोअमीबा दिए जाते हैं which can reproduce asexually and to form a more haploid myxoamoeba, ठीक है। uh, क्या करते हैं, बहुत सारे स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है, ये एसेक्सुअली साथ में होगा, ठीक है। As the food supply diminish aggregate occurs and a migrating slug is formed, the slug culminate reach in climax, है ना। Culminate का मतलब कि क्लाइमेक्स पर पहुंचना। In fruiting body that release more spore and the time refer to onset of starvation, ठीक है। और ये कब होता है, ये सारा प्रोसेस जब स्टार्वेशन की कंडीशन होती है उस समय ये स्लग और ये सारी चीजें फॉर्मेशन होता है। Migration in moist and dark condition, तो जो स्लग का माइग्रेशन होता है वो किस वो उसके लिए कंडीशन क्या होती है, कंडीशन उसके लिए होती है मॉइस्ट और डार्क कंडीशन, ठीक है। तो स्लग तभी माइग्रेट करेगा। और differentiation when come in light, और इसके बाद फिर वो फ्रूटिंग बॉडी, माइग्रेशन हो गया, माइग्रेशन कब हुआ, डार्क में, ठीक है। माइग्रेशन कब हुआ, डार्क में, डार्क और मॉइस्ट कंडीशन है। डिफरेंशिएशन मतलब कि जब ये स्पोर और ये स्टॉक वाला कंडीशन हुआ तो ये वाली कंडीशन कब हुई, ये हुई लाइट में, ठीक है। तो स्लग का माइग्रेशन डार्क में होता है और जब स्पोर और प्री स्टॉक की कंडीशन होती है तो वो कब होती है, वो लाइट में होती है। अब इसके बाद यहाँ पे वही जो हमने आपको बताया है उसी का एक फ्लो चार्ट बना हुआ है कि कैसे जो स्यूडोप्लाज्मोडियम grex है, हम्म, जो स्ट्रक्चर बनता है स्लग वाला, उसको क्या बोलते हैं, स्यूडोप्लाज्मोडियम या grex बोलते हैं। जब मॉइस्ट और डार्क कंडीशन होती है तो माइग्रेट करता है। So anterior tip slightly raised, तो क्या होता है कि जो स्लग होता है उसमें एंटीरियर टिप ऐसे रेज कर जाती है। When reaches illuminated area, जैसे ही ये लाइट में पहुंचता है, हम्म, तो इसका माइग्रेशन सीज कर जाता है। ये जो माइग्रेट कर रहा है मतलब कि जो मूव कर रहा है वो सीज कर जाता है। डिफरेंशिएशन ऑफ स्यूडोप्लाज्मोडियम, डिफरेंशिएशन होगा और फ्रूटिंग बॉडी में दो चीजें बनेंगी, एक बनेगा एंटीरियर, एंटीरियर पोर्शन जो होता है वो 15 to 20% of cell tubed stalked pre stalked cells somatic cells, मतलब कि जब इसका इस स्लग का जैसे ही लाइट में पहुंचा इसका डिफरेंशिएशन हो रहा है तो इसके twenty, 15 टू 20% सेल्स क्या बना लेते हैं, स्टॉक, ठीक है, स्टॉक सेल्स का फॉर्मेशन कर लेते हैं। और जो पोस्टीरियर पार्ट, बाकी जो रिमेनिंग पोस्टीरियर पार्ट है वो क्या बनाएगा, प्री स्पोर सेल्स, जो आगे चल के रिप्रोडक्टिव सेल्स बनाएंगे, स्पोर्स बनाएंगे। हम्म? और फिर the secreted extracellular coat, फिर एक्स्ट्रा सेलुलर कोट को सिक्रीट करेंगे, extend from vacuole and enlarge, मतलब कि फिर ये कुछ एक्स्ट्रा सेलुलर कोट को सिक्रीट करेंगे, इनका साइज बड़ा होगा, वैक्यूल इनकी इनलार्ज हो जाएगी और इस तरह का एक स्ट्रक्चर ये बना लेंगे। हम्म? तो ये इसका क्या होता है, इस तरह से ये कैसे यूनिसेलुलर से मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में चेंज हो रहे हैं और ये क्यों कर रहे हैं, ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनका बिहेवियर जो है, मीन्स कि जब इस तरह की कंडीशन, स्टारवेशन की कंडीशन हो तो वो स्टारवेशन वाली कंडीशन में ये बिहेवियर पैटर्न शो करते हैं। लेकिन ये सब चीज़ें कर कैसे पाते हैं, ये कैसे कर पाते हैं कि जो एक एक सेल है वो सारे एक साथ जुड़ के फिर एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट कर लेते हैं, ये कैसे कर पाते हैं? तो ये अभी अब इसके बाद जो ये एग्रीगेशन का प्रोसेस हो रहा है, जैसे हमने बताया कि एग्रीगेशन एक स्ट्रीम लाइक स्ट्रक्चर में होता है, तो ये एग्रीगेशन के प्रोसेस में कुछ मॉलिकुलर मैकेनिज्म होते हैं जिसकी वजह से ये होता है। जैसे कि जब सेल्स प्री स्टारवेशन कंडीशन में है तो ये क्या करती हैं, सेंस करती हैं जब सेल्स, मतलब जो सपोज मिक्सो amoeba है, ठीक है, मिक्सो amoeba जब मीन्स प्री स्टारवेशन वाली कंडीशन में सेल्स हैं तो ये क्या करती हैं, सेंस करती हैं accumulation of PSF. PSF क्या होता है, प्री स्टारवेशन फैक्टर, ठीक है। ये क्या करती है, सेंस करती हैं, क्या सेंस करती है कि प्री स्टारवेशन कंडीशन हो गई है, सेल्स सेल्स क्या करेंगी, सेल्स प्री स्टारवेशन कंडीशन को सेंस करेंगी, सेंस करके एक्यूमुलेट करती है पीएसएफ को, प्री स्टारवेशन फैक्टर को, और एक और फैक्टर होता है जिसको कहा जाता है कंडीशन मीडियम फैक्टर। ये दो फैक्टर होते हैं, ये दोनों फैक्टर मिलके सेल्स सेंस करती हैं कि भाई प्री स्टार्वेशन वाली कंडीशन हो गई है, और टर्न ऑन करती हैं, अपने अंदर टर्न ऑन करती हैं कार ए को, ठीक है, कार ए को टर्न ऑन करती हैं। कार ए क्या है? कार एक ऐसा जीन है जो कि साइक्लिक एएमपी के लिए रिसेप्टर का काम करता है, ठीक है, gene for cyclic AMP receptor car one, ठीक है। तो क्या समझना है कि अब आपको कैसे समझना है कि पहले सेल्स ने प्री स्टार्वेशन, वो स्टार्व कंडीशन में आएंगे उससे पहले ही वो सेंस कर लेती है कि प्री स्टार्वेशन वाली कंडीशन आने वाली है, मतलब कि न्यूट्रिएंट सप्लाई खत्म है, तो अब प्री स्टार्वेशन के बाद तो स्टार्वेशन ही आएगा ना, मतलब कि फिर तो वो डिमिनिश हो जाएंगी अगर उन्हें फूड नहीं मिलेगा, तो इसलिए वो क्या होता है कि उसको कहते हैं प्री स्टार्वेशन कंडीशन, कि स्टार्वेशन से जस्ट पहले वो ये सेंस कर लें कि भाई स्टार्वेशन की कंडीशन हो गई, न्यूट्रिएंट है नहीं इन्वायरमेंट में, ठीक है, उसको कहेंगे प्री स्टार्वेशन कंडीशन। तो सेल्स क्या करती, मिक्सोमीबा क्या करती, प्री स्टार्वेशन वाली कंडीशन को सेंस करती हैं। सेंस करने के बाद वो अपने अंदर एक्यूमुलेट करती है पीएसएफ और सीएमएफ को, ठीक है। पीएसएफ और सीएमएफ जब एक्यूमुलेट होता है तो ये टर्न ऑन करता है कार ए जीन को। कार ए जीन एक ऐसा जीन है जो कि साइक्लिक एएमपी रिसेप्टर बनाएगा, ठीक है, साइक्लिक एएमपी का रिसेप्टर बनाएगा कार वन। तो यहाँ पे तो अब ये एक कार वन रिसेप्टर और इस रिसेप्टर के लिए भाई कोई लाइगेंड होगा, तो उसके लिए जो लाइगेंड है वो साइक्लिक एएमपी, एडेनाइलेट साइक्लेज आपने सुना होगा ना, एडेनाइलेट साइक्लेज क्या है, एक जीन होता है ए सी ए, ए सी ए क्या है, एडेनाइलेट साइक्लेज के लिए जीन है। साइक्लिक एएमपी कौन बनाता है, साइक्लिक एएमपी एडेनाइलेट साइक्लेज बनाता है। साइक्लिक एएमपी कौन बनाता है, एडेनाइलेट साइक्लेज। तो एडेनाइलेट साइक्लेज भी होना चाहिए तभी तो साइक्लिक एएमपी बनता है एटीपी से, ठीक है। एटीपी से साइक्लिक एएमपी बनाने के लिए, ये साइक्लिक एएमपी बनाने के लिए एडेनाइलेट साइक्लेज एंजाइम की जरूरत होती है। एडेनाइलेट साइक्लेज को कोड करने वाला जीन जो है उसका नाम है एसीए, ठीक है, उसका नाम है एसीए। और साइक्लिक एएमपी को, अब साइक्लिक एएमपी अगर इसने बना दिया तो उसके लिए रिसेप्टर कौन होता है, कार वन रिसेप्टर होता है। तो जब प्री स्टार्वेशन कंडीशन आती है तो दो फैक्टर रिलीज मतलब एक्यूमुलेट होते हैं, पीएसएफ और सीएमएफ। ये दोनों फैक्टर क्या करते हैं, ये जब दोनों फैक्टर होते हैं तो टर्न ऑन करते हैं कार ए जीन को। कार ए जीन क्या है, कार ए या यहाँ पे केस में कार वन होता है, वो क्या होता है, रिसेप्टर होता है साइक्लिक एएमपी का, हम्म, ठीक है। तो साइक्लिक एएमपी लाइगेंड की तरह काम करे तो साइक्लिक एएमपी के लिए तो फिर बनेगा कहाँ से, तो एटीपी से साइक्लिक एएमपी कौन बनाता है, एडनाइलेज साइक्लेज। इसका जीन कहाँ होता है? सी, उसके जीन का नाम क्या है? ए सी ए जी। इसके बाद क्या है? सिग्नलिंग मॉलिक्यूल ड्राइव। अब ये जब सिग्नलिंग चलती है तो क्योंकि अभी हम बताएंगे कि जो स्ट्रीम लाइक स्ट्रक्चर, जो ये आपको ये स्ट्रीमिंग दिख रही है, ये स्ट्रीमिंग सिर्फ ऐसे ही तो नहीं हो गई होगी, इसके पीछे कुछ मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म होगा, नहीं तो जुड़ने के लिए तो ऐसे भी जुड़ सकते थे ना सेल, लेकिन ये एक इस तरह से स्ट्रीम लाइक स्ट्रक्चर बना रहे हैं। तो ये स्ट्रीम लाइक स्ट्रक्चर कैसे बना पा रहे हैं, इसी के पीछे एक मैकेनिज्म होता है। इसके लिए इन्वॉल्व होते हैं साइक्लिक एएमपी। हम्म, अब इसमें आप क्या देख रहे हैं, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल क्या करते हैं, एग्रीगेट करते हैं और डेवलपमेंट शुरू हो जाता है। आ, क्या हुआ कि जो एग्रीगेशन और डेवलपमेंट होगा वो इन मॉलिक्यूल की वजह से होगा, ठीक है। और इन मॉलिक्यूल्स को किसने एक्टिवेट कराया, इन मॉलिक्यूल्स को एक्टिवेट कराया पीएसएफ और सीएमएफ ने। अब तो एग्रीगेशन डेवलप, अब होता क्या है कि जब ये एग्रीगेशन होता है, हैं, एग्रीगेशन होके माउंड बनता है, तो वो कैसे कैसे बनता है, एक जीपीसीआर होता है। जीपीसीआर कौन है, ये जो कार्बन रिसेप्टर आपको दिख रहा है ना, ये जीपीसीआर है, ठीक है। G protein coupled receptor type है, सेवन ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन होती है कार्बन। तो जीपी जो कार्बन है वो क्या है, वो जीपीसीआर की तरह काम कर रहा है। हम्म? और जीपीसीआर में भी अगर आपने सिग्नलिंग पढ़ी होगी तो जीपीसीआर में एक सिग्नलिंग होती है cyclic AMP protein kinase A signalling. तो यहाँ पे चलती है cyclic AMP protein kinase A signalling चलती है, जिसके थ्रू क्या होता है, मॉलिक्यूल हैं जो साइक्लिक एएमपी के थ्रू मॉलिक्यूल इस तरह से जुड़ रहे हैं, स्ट्रीम में जुड़ रहे हैं, वो साइक्लिक एएमपी के थ्रू जुड़ते हैं। हम्म? तो cyclic AMP receptor appear for aggregation car two. हाँ, अब इसके बाद जैसे हमने बताया कि पहले तो आपको ये समझना है कि जो एग्रीगेशन हो रहा है, मॉलिक्यूल्स का जो एग्रीगेशन हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, वो साइक्लिक एएमपी की वजह से हो रहा है। साइक्लिक एएमपी कब बन रहा है, जब क्या हो रहा है कि पीएसएफ और ये सीएमएफ दो मॉलिक्यूल एक्यूमुलेट हो रहे हैं, तो वो कार्बन जीन को एक्टिवेट करा रहे हैं। कार्बन जीन एक रिसेप्टर है किसके लिए, साइक्लिक एएमपी के लिए। साइक्लिक एएमपी को कौन बनाएगा, एडेनाइलेट साइक्लेज, उसका जीन है सीए, ठीक है, सीए जीन है। अब इसके बाद यहाँ पे एक सिग्नलिंग चलती है, कौन सी signalling, GPCR cyclic AMP. GPCR ना कह के आप ये कहेंगे car one, car one cyclic AMP protein kinase signalling चलती है, जिसके थ्रू एक स्ट्रीमिंग बनती है, ठीक है। जो स्ट्रीमिंग हम आपको बता रहे हैं यहाँ पे, ये जो स्ट्रीमिंग बन रही है वो साइक्लिक एएमपी की वजह से बनती है। हम्म? अब इसके बाद तो इसमें भी जो कार, ये जो कार आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे कार वन लिखा है, ये कार टू और कार थ्री है। तो कार टू का काम क्या है, कार टू का काम है यहाँ पे देखिए एंटीरियर प्री स्टॉक सेल्स, जहां पे एंटीरियर प्री स्टॉक सेल्स बनेंगी। हम्म? और बेसिकली जैसे कि ये स्लग होता है, स्लग में ये एंटीरियर पोर्शन रेज्ड होता है, इसके बाद यही आगे चल के फ्रूटिंग बॉडी बनाता है, जिसमें कि प्री स्टॉक बनता है और स्पोर्स बनता है, प्री स्पोर्स बनता है। तो पोजीशन के अकॉर्डिंग ये डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं। जो एंटीरियर में होंगे उस, वो स्टॉक बना लेंगे, जो पोस्टीरियर में होंगे वो स्पोर बना लेंगे, लोकेशन के अकॉर्डिंग। मतलब इनके सेल्स के अंदर कुछ ऐसे मैकेनिज्म होते हैं कि ये अपने लोकेशन के अकॉर्डिंग डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, कि एंटीरियर वाले सेल्स क्या बनाएंगे, पोस्टीरियर वाले सेल्स क्या बनाएंगे। तो इनमें ये देखा गया है कि जो ये रिसेप्टर होते हैं, कुछ और भी रिसेप्टर जैसे कार टू पाया जाता है, तो कार टू रिसेप्टर पाया जाता है एंटीरियर प्री स्टॉक सेल में, क्योंकि एंटीरियर जो साइड होता है वो प्री स्टॉक सेल बनाया बनाता है, तो वहां पे कार टू रिसेप्टर पाया जाता है और car three receptor post spore cells में पाए जाते हैं, नीचे की तरफ पाए जाते हैं। तो आपको क्योंकि ये सारी सारी चीज़ें आपके कभी-कभी क्वेश्चन में पूछ लिए जाते हैं, तो ये जो मैकेनिज्म है इसको, इसमें बहुत डिटेलिंग है, बट आपको फिर भी डिटेल में ना जाके कुछ कुछ मेन मेन चीज़ों को अपने दिमाग में रखना होगा, ठीक। तो जैसे अभी आपको क्या समझना है कि प्री स्टार्वेशन कंडीशन आती है, सेल सेंस करते हैं और एक्यूमुलेट करते हैं पी एस एफ सी एम एफ को, जिससे कार्बन जीन एक्सप्रेशन होता है। कार्बन जो कार ए जीन है ये क्या करता है, एक रिसेप्टर बनाता है जिसका रिसेप्टर का नाम है कार वन रिसेप्टर। ये कार वन रिसेप्टर साइक्लिक एएमपी का रिसेप्टर होता है, लेकिन साइक्लिक एएमपी को बनाने के लिए कौन सा जीन होता है, सी ए जीन होता है, जो कि साइक्लिक एएमपी बनाने के लिए एडेनाइलेट साइक्लेज को कोड करता है। इसके बाद ये कुछ और कार रिसेप्टर होते हैं जो कि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से पाए जाते हैं। अब इसके बाद तो इन मॉलिक्यूल्स के जो Aggregation हो रहे हैं, मतलब कि जो स्ट्रीमिंग बना रहे हैं वो कैसे बना रहे हैं, Aggregation कैसे हो रहा है, ये तो आप समझ गए कि साइक्लिक एएमपी वाला पाथवे ऑन होगा। हम्म, तो aggregation of Dictyostelium discoideum after four to five hour of nutrient starvation, जैसे न्यूट्रिएंट स्टार्वेशन हुआ, मिक्सो जो अमीबा हैं वो मूव करते हैं 20 मिलीमीटर पर मिनट, मतलब उनकी जो मूवमेंट की रेट होती है वो 20 मिलीमीटर पर मिनट वो मूव करते हैं। Movement due to chemotaxic, chemotaxic का मतलब क्या होता है कि किसी भी केमिकल सब्सटेंस की वजह से कोई मूवमेंट हो, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, किधर भी जाए, लेकिन वो केमिकल के सब्सटेंस की वजह से हो, या तो केमिकल की तरफ आ रहा हो या केमिकल से अवे हो रहा हो, लेकिन रीजन तो केमिकल ही है, तो उन उन मूवमेंट्स को कहा जाता है कीमोटैक्सिक। लेकिन बाद में पहले तो ये बताया गया कि कीमोटैक्सिक मूवमेंट की वजह से ये सेल्स जो हैं वो स्ट्रीमिंग इस तरह से बना लेते हैं, मतलब कि जो मिक्सोमीबा ऐसे ऐसे आ जाते हैं। लेकिन बाद में पता चला कि वो कीमोटैक्सिक सब्सटेंस एक्चुअली में साइक्लिक एएमपी है। The each myxoamoeba begins to synthesize cyclic AMP. Cyclic AMP का फॉर्मेशन जैसे हमने बताया कि ये सीएमएफ और दोनों मॉलिक्यूल मिलके क्या करते हैं, कंडीशनिंग करते हैं, मतलब यहाँ पे ये क्या करने लगता है, ये साइक्लिक एएमपी बनाने लगता है। क्यों बनाने लगता है? क्योंकि स्टार्वेशन की कंडीशन आ गई है। तो यहाँ पे क्या होता है कि सभी मिक्सोअमीबा साइक्लिक एएमपी का फॉर्मेशन करने लगता है। अब जो साइक्लिक एएमपी है वो अपने नेबरिंग सेल से कैसे रिस्पॉन्स करता है, कहने का मतलब ये है कि भाई एक एक सेल के पीछे दूसरी सेल आ रही है, इस तरह से वन बाय वन आ रही है, तो ये अपने नेबरिंग सेल से कैसे कोरिलेट करते हैं, यहाँ पे आप देखिए ये इस तरह से कैसे आ रहा है, तो ये दो तरह से रिस्पॉन्स करते हैं। एक तो initiate movement towards the cyclic AMP pulse for a minute. Suppose कि मान लीजिए कि ये एक मिक्सोअमीबा है, हम्म, और इसमें ये साइक्लिक एएमपी रिलीज कर रहा है, तो ये क्या इंडक्शन दे रहा है कि जो दूसरी वाली सेल्स है वो भी उसी मतलब साइक्लिक एएमपी को देखते हुए इसके पीछे आ जाएं। The initiate movement towards the cyclic AMP pulse for a minute, और दूसरा क्या, they release own cyclic AMP, या फिर ये अपना ही साइक्लिक एएमपी रिलीज करे। मतलब कहने का कि एक ये cell suppose cyclic AMP release कर रही है तो इसको देख के ये वाली सेल्स आ जाए, हम्म, और या फिर ये ये वाली सेल्स ही अपना साइक्लिक एएमपी रिलीज करे तो उसके पीछे दूसरी आ जाए। तो इस तरह से क्या होगा कि ये दो तरह से साइक्लिक एएमपी को रिस्पॉन्स करते हैं। अब रिस्पॉन्स किए, रिस्पॉन्स करने के बाद फिर क्या हो रहा है कि इन ये मॉलिक्यूल एक दूसरे से आके एडहेयर हो जा रहे हैं, तो इनमें कुछ एडहेशन मॉलिक्यूल पाए जाते हैं, इनमें कुछ एडहेशन मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ एडहेशन मॉलिक्यूल दिए हुए हैं जो कि मॉर्फोजेनेसिस मतलब कि जो इसका डिफरेंशिएशन हो रहा है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं सेल एडिशन मॉलिक्यूल में पहला जो cell adhesion molecule myxoamoeba present glycoprotein after mitotic division ceases appear glycoprotein, मतलब कि एक मॉलिक्यूल पाए जाते हैं जिनका नाम होता है ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं, जिनका नाम है जीपी ट्वेंटी फोर, है ना, जीपी ट्वेंटी फोर, ये देखिए जीपी ट्वेंटी फोर। और ये ग्लाइकोप्रोटीन कैसे होते हैं, ट्वेंटी फोर किलो डाल्टन के, इसलिए इनको ग्लाइकोप्रोटीन ट्वेंटी फोर कहा गया, या इनका दूसरा नाम है डी कैड वन। मतलब कि जो मिक्सो अमीबा है, मिक्सो अमीबा एक मिक्सो अमीबा से दूसरे मॉलिक्यूल जो जुड़ रहे हैं उनमें एडहेशन मॉलिक्यूल पाए जाते हैं। उन एडहेशन मॉलिक्यूल में एक टाइप के मॉलिक्यूल हैं जीपी ट्वेंटी फोर, जिनका दूसरा नाम है D D D CAD one, D D CAD one. अब अगर अगर हम तो इसको देखा गया कि ये भाई जो वो स्लग है उसके किस पार्ट में इनका इंपॉर्टेंट रोल है, इसको देखने के लिए क्या किया गया, इन जीन ये मॉलिक्यूल बनाने वाले जीन को डेफिशिएंट करा दिया गया। हम्म, तो क्या देखा गया, the GP twenty four treat with antibody mask GP protein will not stick to another and development ceases. मतलब कि कहने का मतलब ये कि जीपी ट्वेंटी फोर जो एडिशन मॉलिक्यूल है वो इतने इंपॉर्टेंट हैं कि अगर उनको किसी एंटीबॉडी से मास्क करा दिया गया, मतलब उनके इफेक्ट को खत्म कर दिया गया, तो क्या होगा कि मीन्स कि सेल्स स्टिक ही नहीं करेंगी, एक सेल दूसरे सेल से चिपकेगी नहीं, और जब स्टिक नहीं करेगी तो फिर इस तरह का स्ट्रीमिंग नहीं कर पाएंगे, या जो भी माउंट बन रहा है या स्लग बन रहा है वो कहाँ बन पाएगा अगर सेल्स एक दूसरे से एडहेयर नहीं करेंगी। तो ये देखा गया कि जो GP twenty one adhesion molecule है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, अगर वो म्यूटेट हो जाए तो सेल डेवलपमेंट क्या कर जाएगी, सीज कर जाएगी। ठीक है, दूसरे टाइप के जो मॉलिक्यूल हैं उनको एडहेशन मॉलिक्यूल है, उनको कहा जाता है डिस्कॉइडिन 80, डिस्कॉइडिन 80, तो वो क्या है, ग्लाइकोप्रोटीन 80, ठीक है। उनको उन वो 80 मॉलिक्यूलर वेट की होती है, उनका मॉलिक्यूलर वेट 80 किलो डाल्टन का होता है, इसलिए उनको जीपी 80, ये दूसरा नाम उनका होता है C S A, sorry C S A A, ठीक है, सी एस ए ए। तो ये क्या करती है, ये Aggregation फेज में इनका इंपॉर्टेंट रोल देखा गया। अगर हम इनको लैक कर देते हैं तो स्लग का फॉर्मेशन, मतलब कि detect in this slug form but fruiting body will not form, मतलब स्लग तक तो बन जाएगा लेकिन उसके बाद जो फ्रूटिंग बॉडी जहां पे स्पोर और प्री स्टॉक का फॉर्मेशन हो रहा है वो फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। तो ये चीज हो गई, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट है लेट Aggregation. हम्म, अब इसके बाद ये, ये क्या कर रहे हैं, लेट Aggregation में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये मॉलिक्यूल 150 किलो डाल्टन के होते हैं, इनका नाम होता है जीपी 150 और या फिर हम इनको कहते हैं लैक्सी मॉलिक्यूल। हम्म, ये क्या करते हैं, stay cell surface during the grex migration. जब ग्रेक्स का माइग्रेशन हो रहा होता है, जो ग्रेक्स माइग्रेट कर रहा था डार्क में, आ, है ना, तो वो जो माइग्रेशन होता है उस समय इनको देखा गया है कि ये पाए जाते हैं। अगर हम इनको लैक कर देते हैं, defect in GP 150 development arrested loose aggregate stage pre spore and pre stalk fail to sort respective region. क्या लिखा है कि अगर हम इनको डिफेक्ट कर देंगे तो जो लूज एग्रीगेट वाले जो कंडीशन थी, है ना, जहां पे एक टाइट एग्रीगेट बना था और उससे पहले एक लूज एग्रीगेट बना था, तो loose aggregate stage pre spore and pre stalk fail to sort out, मतलब कि क्योंकि जब टाइट एग्रीगेट बनता है तो फ्रूटिंग बॉडी अच्छे से प्री स्टॉक और क्या बना पाती है, स्पोर्स बना पाती है। लेकिन अगर वो एग्रीगेट टाइट नहीं हुआ, लूज ही रहा, तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगा कि वो फिर अच्छे से डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे, प्री स्टॉक से प्री स्पोर्स का डिफ्रेंशिएशन अच्छा नहीं हो पाएगा। तो इसलिए इनको ये देखा गया कि अगर प्री स्टॉक और प्री स्पोर को अच्छे से सेपरेट करना हो, सॉर्टिंग करनी हो अच्छे से, तो उसके लिए लैक, ये lac C means adhesion molecule बहुत जरूरी है। तो इस तरीके से एडेशन मॉलिक्यूल, तीन तरह के एडेशन मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ी। पहला जीपी ट्वेंटी फोर जो कि क्या कर रहा है, जो कि सेल्स को स्टिक करने में काम कर रहा है। दूसरा जिसको डिस्कॉइडिन भी बोलते हैं या सी एस ए वन भी बोलते हैं, जी पी एट्टी भी बोलते हैं, ये क्या करता है, इस ये स्लग तक तो बन जाएगा लेकिन फ्रूटिंग बॉडी का डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, क्योंकि फ्रूटिंग बॉडी आगे चल के स्पोर्स का फॉर्मेशन करेगी तो फिर वो चीज़ हो ही नहीं पाएगी। और अगर लैक सी मीन्स लैकिंग है तो ऐसे केस में क्या होगा कि जो प्री स्टॉक और प्री स्पोर्स वाली कंडीशन है, जो डिफ्रेंशिएशन है, जो सॉर्टिंग है, वो अच्छी नहीं हो पाएगी। तो ये एडेशन मॉलिक्यूल का फंक्शन होता है। तो इस तरीके से एडेशन मॉलिक्यूल काम करते हैं। अब इसके बाद कि Differentiation होता है, तो मीन्स कि ये S D F one molecule कुछ पाए जाते हैं जिनका नाम है स्पोर डिफरेंशिएशन फैक्टर 1।
स्पोर डिफरेंशिएशन फैक्टर वन, जिस और कुछ और मॉलिक्यूल जैसे कि टिशांकू इनिशिएट कल्मिनेशन। तो जो कल्मिनेशन का फेज आपने देखा, ठीक है, ये कल्मिनेशन वाले फेज में, कल्मिनेशन वाले फेज में अब क्या होगा कि डिफरेंशिएशन हो रहा है, कल्मिनेशन वाले फेज में तो डिफरेंशिएट होके क्या बन रहा था, स्पोर्स और स्टॉक का फॉर्मेशन हो रहा था। तो कल्मिनेशन के फेज में इन मॉलिक्यूल्स की जरूरत पड़ती है। क्या क्या नाम है, spore differentiation factor one, S D F one और टिशांकू इनिशिएट कल्मिनेशन। S D F two क्या करते हैं, pre spore cell become spore. जो प्री स्पोर सेल्स हैं, अभी वो इस प्री स्पोर सेल्स की मतलब एक तरीके से प्रोजेनाइटर सेल्स हैं जो स्पोर बनाने वाली हैं, वो सेल्स स्पोर्स में डिफरेंशिएट होती हैं। एंड और ये जो एस डी एफ टू है ये सिर्फ और सिर्फ स्पोर सेल्स में पाया जाता है। S D F two S D F two जो है वो प्री स्टॉक सेल्स में नहीं पाया जाएगा, ठीक, क्योंकि एस डी एफ टू का रिसेप्टर नहीं पाया जाता है प्री स्टॉक सेल में। तो सपोज कि ये फ्रूटिंग बॉडी है, तो इस फ्रूटिंग बॉडी में जो स्पोर्स वाली सेल्स हैं वहां पे तो एस डी एफ टू पाया जाएगा, लेकिन जो प्री स्टॉक सेल्स है वहां पे एस डी एफ टू नहीं पाया जाएगा, क्योंकि फ्रूटिंग बॉडी का डिफ्रेंशिएशन कैसे हो गया एस डी एफ वन से। अब एस डी एफ वन में भी जो प्री स्पोर्स सेल्स है वो डिफ्रेंशिएट होकर स्पोर्स बनाएंगी, तो वहां पे क्या पाया जाएगा, एस डी एफ टू पाया जाएगा। फिर कुछ अमोनिया मॉलिक्यूल होते हैं। अमोनिया मॉलिक्यूल क्या है कि ये एक्चुअली में जो ये स्ट्रीमिंग होती है वो कीमोटैक्सिक की तरह ये भी काम करते हैं। डिक्रीज कॉन्सेंट्रेशन कॉज कल्मिनेशन, जब इनका कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है तो कल्मिनेशन मतलब क्लाइमेक्स फेज आ जाएगा, मतलब कि ये फ्रूटिंग बॉडी बना के डिफ्रेंशिएट करके स्पोर्स का फॉर्मेशन करेंगे। Anterior of the grex release ammonia help to regulate chemotaxic of pre stalk cells. तो मतलब जो इसका ग्रेक्स का एंटीरियर होता है वहां पे अमोनिया रिलीज होता है और रिलीज करके वो कीमोटैक्सिक और मतलब सब्सटेंस की तरह काम करता है, कहाँ पे, प्री स्टॉक सेल में। फिर एक और होता है D I F one factor. D I F one कहाँ से सिक्रीट होता है, प्री स्पोर सेल से सिक्रीट होता है। Pre stalk cell near the pre spore cell encounter D I F and and convert into the stalk cells. मतलब कि ये तर, एक तरीके से जो डी I F one होता है वो क्लोरिनेटेड लिपिड होता है जो कि प्री स्टॉक सेल से डिफ्रेंशिएट होता है, uh, मतलब कि सिक्रीट होता है। अब ये मतलब कहने का ये है कि जैसे ये स्टॉक है, ठीक है, स्टॉक में ये स्टॉक, भाई स्टॉक तो यहाँ तक है, ये एक स्टॉक है जो कि पूरी की पूरी सोमैटिक ही स्टॉक है। हाँ, यहाँ पे जो स्टॉक है ये तो स्पोर्स के पास स्टॉक है, है ना, ये जो फ्रूटिंग बॉडी या जो स्पोर्स का फॉर्मेशन करने वाले वहां पे ये स्टॉक पाई जा रही है। तो इस और इस स्टॉक को भी डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि ये वाली स्टॉक यहाँ पे रहेगी, मतलब कि जहां पे स्पोर्स हैं, और ये वाली स्टॉक तो सिर्फ स्टैंड बाई करने के लिए है, इसको खड़ा रखने के लिए है। तो मीन्स कहने का क्या है कि ये जो D I F one factor है वो क्या करता है कि कहाँ पे एनकाउंटर होता है? Pre stalk cell near the pre spore cell encounter, convert into stalk cells. दीजिए यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, जो ये आ, ये वाला जो साइक्लिक ईएमपी टू वे से मतलब आ, हमने बताया कि स्ट्रीमिंग करता है। स्ट्रीमिंग करने के बाद जब एक बार ये वाला प्रोसेस हो जाता है, once it happen the unresponsive further cyclic AMP during this extracellular membrane associated phosphodiesterase. कहने का मतलब ये कि जब स्ट्रीमिंग वाला प्रोसेस हो गया, स्ट्रीमिंग वाला प्रोसेस हो गया, तो अगर वो कंटिन्यूअस होता रहे तो फिर तो बहुत लंबा लंबा ये स्ट्रीमिंग हो जाएगा। तो एक टाइम के बाद क्या होता है कि जब ये साइक्लिक एएमपी कार वन है ना, जो कार वन था, जो कि एक जीपीसीआर रिसेप्टर है, साइक्लिक एएमपी और प्रोटीन काइनेज ए पाथवे जब एक्टिवेट होता है, ये पाथवे एक्टिवेट करके क्या करता है कि आगे चल के ये पाथवे फॉस्फोडाइस्टरेज को एक्टिवेट कर देता है। मतलब पहले तो स्ट्रीमिंग होती है, स्ट्रीमिंग होने के बाद फिर ये वाला पाथवे चलता है। ये पाथवे जब चलता है तो फॉस्फोडाइस्टरेज को एक्टिव कर देता है। फॉस्फोडाइस्टरेज का काम क्या है? ब्रेक करना साइक्लिक एएमपी को, है ना। फॉस्फोडाइस्टरेज का काम तो साइक्लिक एएमपी को ब्रेक करना है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ के केस में एक रे, रेग ए फॉस्फोडाइस्टरेज होता है, वो क्या करता है कि बाकी साइक्लिक एएमपी को सेल से क्लीव कर देता है, फिर आगे के सेल्स नहीं जुड़ पाते हैं। मतलब एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म है ना भाई, यहाँ पे एक रेगुलेशन हो रहा है, मॉर्फो रेगुलेटरी, कि ऐसा तो नहीं कि बस सिर्फ जुड़ते जा रहे हैं जुड़ते जा रहे हैं, एक टाइम के बाद तो उनका जुड़ना भी बंद होगा ना। तो वो कैसे होता है? जब ये सब पाथवे ऑन होता है, स्ट्रीमिंग होती है, सारे जो मिक्सो अमीबा इस तरह से जुड़ जाते हैं, तो एक साइटोस्केलेटन का कुछ ओरिएंटेशन चेंज होता है। और इसके बाद यहाँ पे जो ये वाला पाथवे हमने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बताया था कि carbon cyclic AMP protein kinase A pathway जब चलता है तो चलने के बाद क्या होता है कि ये एक्टिव करा देता है फॉस्फोडाइस्टरेज रेग वन को। और जब ये रेग वन एक्टिव होता है तो ये क्या करता है, रिमेनिंग जो साइक्लिक एएमपी, अगर सपोज यहाँ पे साइक्लिक एएमपी है, इनको क्लीव करा देता है। जब ये क्लीव हो जाएंगे तो आगे फिर मिक्सोअमीबा नहीं जुड़ पाएंगे। तो साइक्लिक एएमपी एक तरीके से क्या काम कर रहा है, act as morpho regulatory molecule, कि मतलब पूरा रेगुलेशन कर रहा है, जोड़ने का भी काम हो रहा है, फिर जब क्लीव हो जा रहा है तो फिर नहीं मॉलिक्यूल, मतलब कि मिक्सोअमीबा फिर नहीं जुड़ेंगे। In slug adenylate cyclase G it act as osmosensor, मतलब कि स्लग में जो एडेनाइलेट साइक्लेज है वो ऑस्मो सेंसर का काम करता है, ठीक है। अब तो जो एडेनाइलेट साइक्लेज है वो भी तीन तरह के होते हैं। हम्म, भाई एडेनाइलेट साइक्लेज क्या करते हैं, साइक्लिक एएमपी का फॉर्मेशन करते हैं, वो भी तीन तरह के हैं। कौन कौन से? एक है एडेनाइलेट साइक्लेज ए जीन होता है जो कि एग्रीगेशन के टाइम काम करता है। दूसरा एडेनाइलेट साइक्लेज बी जीन होता है जो कि टर्मिनल डिफरेंशिएशन के टाइम काम करता है, मतलब जब फ्रूटिंग बॉडी और स्टॉक सेल्स बन रहे हैं। और एक एडेनाइलेट साइक्लेज तब होता है जो कि ड्यूरिंग जर्मिनेशन, जर्मिनेशन जो फ्रूटिंग बॉडी का होता है वो एडेनाइलेट साइक्लेज ऑस्मो रेगुलेटर की तरह काम करता है या ऑस्मो सेंसर की तरह काम करता है। अब इस ऑस्मो सेंसर का मतलब क्या है? मतलब ये है कि अब ये फ्रूटिंग बॉडी बन गई है, ये फ्रूटिंग बॉडी बन गई है। अब फ्रूटिंग बॉडी ऐसा तो नहीं कि फ्रूटिंग बॉडी बस रिलीज हो जाए, बन गई तो बस उसको अब स्पोर्स रिलीज करने, ऐसा नहीं होता है। बन जाए, बनने के बाद ये ऑस्मो सेंसर के थ्रू इसमें पाए जाते हैं ऑस्मो सेंसर, ऑस्मो सेंसर वही साइक्लिक एएमपी ऑस्मो सेंसर, वो ऑस्मो सेंसर सेंस करते कि इन्वायरमेंट बाहर का सही है कि भाई अगर मिक्सो अमीबा रिलीज हो तो उनको फूड मिलेगा कि नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा तो क्या फायदा रिलीज करने से। तो ऑस्मो सेंसर्स क्या करते हैं, सेंस करते हैं कि बाहर का एनवायरनमेंट, ऑस्मोटिक जो भी एनवायरनमेंट है उसको सेंस करते हैं, तब ये अपने मिक्सो अमीबा या फ्रूटिंग बॉडी को रिलीज करते हैं। तो ये वाले जो हैं, ये जो एसीजी, ये कहाँ पाए जाते हैं, ये ऑस्मो सेंसर्स का काम करते हैं, ठीक है, एडेनाइलेट साइक्लेज जी वाले जीन, ठीक। तो इस तरीके से एडेनाइलेट साइक्लेज भी तीन तरह के होते हैं। एडेनाइलेट साइक्लेज ए जो कि एग्रीगेशन के टाइम रहते हैं, जो स्ट्रीमिंग बन रही है वो एडेनाइलेट साइक्लेज ए की वजह से हो रही है। फिर एडेनाइलेट साइक्लेज बी जब टर्मिनल डिफरेंशिएशन हो रहा है, जब फ्रूटिंग बॉडी और प्री स्टॉक बन रहा है, है ना, मतलब कि जो प्री स्पोर और प्री स्टॉक बन रहा है वहां पे काम कर रहे हैं। एडेनाइलेट साइक्लेज जी कहाँ पे है, जब जब कि उसको रिलीज करना है स्पोर को, तो उस समय उनका काम होता है वो सेंस करते हैं इन्वायरमेंट को, और फिर इसके बाद वो स्पोर्स को रिलीज करते हैं, ठीक। तो अभी अब तो आपको ये समझ में आ गया कि जो grex होता है उसका जो एंटीरियर पोर्शन होता है वो स्टॉक बनाता है, जैसा हमने बताया कि जो उसका एंटीरियर मतलब एंटीरियर मतलब जहां पे रेज हुआ था, एंटीरियर पोर्शन में क्या होता है, स्लग बनता है, सॉरी स्लग का जो एंटीरियर पोर्शन होता है वो स्टॉक बनाता है, फिर पोस्टीरियर पोर्शन क्या बनाता है, स्पोर्स बनाता है, स्पोर्स का formation. The surgically remove anterior part of the slug, अगर हम किसी भी तरीके से एंटीरियर पार्ट, और एंटीरियर पार्ट कितना 15 टू जो 20% होता है, वो स्टॉक का फॉर्मेशन करता है, हमने जैसा आपको बताया, और बाकी जो रिमेनिंग होता है वो स्पोर्स बनाने में काम करता है, ठीक। तो और हमने ये भी बताया कि इनकी जो कंडीशन होती है कि ये भाई स्टॉक बना रहे हैं, ये स्पोर्स बना रहे हैं, इनकी कंडीशन इनकी लोकेशन के अकॉर्डिंग होती है कि इनकी लोकेशन कहाँ है, जहां पे सेल्स लोकेट होंगी उसी के अकॉर्डिंग वो अपना एक्सप्रेशन करेंगी। तो अगर एंटीरियर साइड पे सेल्स है तो वो फिर स्टॉक बनाएंगी, अगर पोस्टीरियर साइड पर है तो वो स्पोर्स बनाएंगी। तो अगर हम किसी भी तरीके से एक्सपेरिमेंट करें कि हम सर्जिकली एंटीरियर पोर्शन को हटा दें, हम्म एंटीरियर पोर्शन हट गया, they the ability to cell which present at posterior become spore that change development fate according to their location within whole organism thereby compensating for missing part is called regulation. मतलब कि इसमें रेगुलेटिव डेवलपमेंट होता है, ठीक है, रेगुलेटिव डेवलपमेंट होता है। कहने का मतलब ये है कि अगर हमने इस स्लग को एंटीरियर पोर्शन में कट कर दिया तो अब इसका जो आगे का, अब ये एंटीरियर हो गया, जो पहले पोस्टीरियर पोर्शन मतलब पार्टिसिपेट कर रहा था, अभी वो एंटीरियर हो गया, अब ये एंटीरियर हो गया तो ये बनाएगा प्री स्टॉक, ठीक है। इसका फिर जो जो रिमेनिंग पार्ट है, जो रिमेनिंग पार्ट है उसका फिर 15 टू 20 परसेंट स्टॉक बना लेगा और रिमेनिंग पोस्टीरियर बना लेगा। तो इस तरह से इसमें रेगुलेशन प्रोसेस होता है। लास्ट वाला क्या बताना है फिर से? हम्म, अच्छा देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, ये बताया जा रहा है कि जैसे हमने आपको जब हम स्ट्रक्चर बता रहे थे तो हमने बताया था कि लोकेशन के अकॉर्डिंग इसका स्ट्रक्चर डिटरमाइंड होता है। मतलब इनमें सेल में ऐसी पहले से ही कंडीशनिंग होती कि जो भाई एंटीरियर साइड में होंगे वो यहाँ पे देखिए हमने बताया ना कि जो फ्रूटिंग बॉडी होती है जिसका एंटीरियर साइड होता है वो स्टॉक बना लेता है, और एंटीरियर साइड का 15 टू 20 परसेंट सेल्स, क्योंकि सेल्स तो सारी एक जैसी हैं, फिर कैसे एंटीरियर बनता है, तो जो सेल्स एंटीरियर में पाई जाती हैं, जो सेल्स grex के एंटीरियर में पाई जाएंगी वो स्टॉक बना लेती हैं। कितनी परसेंट टोटल जितनी सेल्स होती हैं उसका 15 से 20 परसेंट क्या बना लेंगी, प्री स्टॉक बना लेंगी सोमैटिक सेल्स, और जो रिमेनिंग सेल्स होती हैं वो पोस्टीरियर साइड मतलब प्री स्पोर रिप्रोडक्टिव सेल्स बना लेती हैं। अब क्या किया गया कि सर्जिकली, है ना, सर्जिकली क्या किया गया, रिमूव कर दिया गया। जैसे सपोज कि ये ये मान लीजिए grex है, ठीक है, grex है, हाँ, ये एंटीरियर साइड इसका प्री स्टॉक बनाने वाला है और ये प्री स्पोर बनाने वाला है, ठीक है। इसका कितना परसेंट जो एंटीरियर साइड की सेल्स है, भाई सेल्स तो सारी जुड़ी हुई हैं, यूनिसेलुलर सेल्स थी वो सब जुड़ के मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बना रही, सब सेल्स तो एक ही जैसी है ना, मिक्सो अमीबा है। फिर जब ये grex का फॉर्मेशन कर रहे हैं तो फ्रूटिंग बॉडी और प्री स्टॉक दो अलग अलग चीज बन रही है, तो ये कैसे हो रहा है? तो ये ये कहा जा रहा है कि सेल्स अपने लोकेशन के अकॉर्डिंग अपनी कंडीशनिंग कर लेती हैं, मतलब अपनी कंडीशन बना लेती हैं। जैसे कि जो एंटीरियर में सेल्स हैं वो सेल्स क्या करती हैं, वो प्री स्टॉक बना लेती, और जो पोस्टीरियर में सेल्स, मतलब कि इन सभी सेल्स के पास दोनों चीज बनाने की कैपेबिलिटी है, तभी तो ऐसा हो रहा है ना। इन सेल्स के पास स्टॉक बनाने की भी कैपेबिलिटी, स्पोर बनाने की भी कैपेबिलिटी है, लेकिन क्योंकि जब ये grex फॉर्म में रहते हैं, जब ये स्लग फॉर्म में रहते हैं, तो उस समय जो पोर्शन एंटीरियर में होता है वो क्या बना लेता है, वो बना लेता है प्री स्टॉक सेल, और जो पोस्टीरियर में होता है वो बना लेता है प्री स्पोर सेल्स, और ये प्री स्टॉक हो जाती है सोमैटिक सेल्स और ये हो जाती है रिप्रोडक्टिव सेल्स। तो कहने का मतलब ये है कि इनका लोकेशन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब मान लीजिए किसी भी तरीके से हमने क्या किया, इस स्लग एंटीरियर पोर्शन कट कर दिया, इस स्लग का एंटीरियर पोर्शन हमने कट कर दिया, ये स्लग था, इसका एंटीरियर पोर्शन हमने कट कर दिया। अब एंटीरियर जो जो कि 15 से 20 परसेंट था, जो कि प्री स्टॉक बनाने वाला पोर्शन था, उसको हमने कट कर दिया। तो अब जो रिमेनिंग जो प्री स्पोर वाला ये है, इसका अब ये जो पोर्शन है जो कि स्पोर अभी बनाता, अभी ये एंटीरियर हो गया है, अभी ये एंटीरियर हो गया है, तो अब जो ये रिमेनिंग पोर्शन है इसका 15 टू 20 परसेंट क्या बना लेगा, प्री स्टॉक बनाएगा, बाकी का रिमेनिंग प्री स्पोर बनाएगा। अब ये छूट गया था। अब चलिए आप क्वेश्चन देखते हैं।
Cyclic AMP signalling play very important role in development and differentiation of Dictyostelium discoideum. This morphogen is synthesized by adenylate cyclase, expressed at different stage of its life cycle. ठीक है, adenylate cyclase different different life cycle में डिफरेंट डिफरेंट एक्सप्रेस होते हैं। जैसे कि हमने बताया एडेनाइलेट साइक्लेज ए जब Aggregation का फेज है तब वहां पे हो रहे हैं, Differentiation मतलब कल्मिनेशन के फेज में एडेनाइलेट साइक्लेज बी रिलीज हो रहा है, और जब स्पोर जर्मिनेशन हो रहा है तो एडेनाइलेट साइक्लेज जी हो रहा है। The following statement refer to the effect of mutation in different adenylate cyclase gene. अगर एडेनाइलेट साइक्लेज के जीन का म्यूटेशन कर दिया जाए तो क्या होगा, यही बताना है आपको। तो इसमें देखिए पहला क्या दिया हुआ है, adenylate cyclase A deficient cell can allow to aggregate by exposing them to pulse of cyclic AMP. क्या कह रहा है कि एडेनाइलेट साइक्लेज डेफिशिएंट सेल है can be allowed to aggregate by exposing them to pulse of cyclic AMP. अगर एडेनाइलेट साइक्लेज ए डेफिशिएंट है भी, ठीक है, डेफिशिएंट है सेल में, लेकिन अगर हम उसको अलाउ कर दें, क्या अलाउ कर दें कि साइक्लिक एएमपी बाहर से अलाउ कर दें, एक्सपोज कर दें, तो ऐसे केस में तो फिर वो एग्रीगेट कर पाएंगे ना। हमने साइक्लिक एएमपी बाहर से एक्सपोज करा दिया, तो ACA deficient cell can be allowed to aggregate by exposing them to pulse of cyclic AMP, है ना। तो बाहर से जब, क्योंकि पहले तो म्यूटेशन केस भी लगा दिया है, म्यूटेशन के बाद फिर उन्होंने एक कंडीशन भी लगा दी कि अगर हम बाहर से एक्सपोज करा दें तो क्या होगा, तो हो जाएगा भाई, ये डेफिशिएंट है तो क्या हुआ, बाहर से साइक्लिक एएमपी मिल रहा है। हम्म, फिर दूसरा क्या है, दूसरा है ACB deficient cell would form normal fruiting body and spore can germinate when expose to favourable condition. तो पहली बात तो ये फॉल्स हो जाएगा, क्यों? क्योंकि एसीबी अगर डेफिशिएंट है तो नॉर्मल फ्रूटिंग बॉडी तो बनेगी नहीं, क्योंकि एसी, एसीबी की वजह से ही फ्रूटिंग बॉडी प्रॉपर बनती थी, मतलब Differentiation करता था फ्रूटिंग बॉडी का, यही तो नॉर्मल फ्रूटिंग बॉडी नहीं बनेगी और स्पोर्स भी जर्मिनेट नहीं होंगे, तो ये हमारा फॉल्स हो गया। ACG deficient cell develop normally and spore germinate in spore head itself. अब कह रहा है कि अगर एसीजी डेफिशिएंट सेल है तो डेवलप करेगा नॉर्मली, तो हम मान लेते हैं कि नॉर्मली डेवलप करेगा, and spore germinate in spore head itself, तो ये हो जाएगा हमारा सी वाला ऑप्शन। सी वाला ऑप्शन फॉल्स हो जाएगा। क्यों फॉल्स हो जाएगा? इसलिए फॉल्स हो जाएगा कि कह रहा है कि ACG deficient cells, ACG deficient cells हैं वो नॉर्मली डेवलप करेंगी, नॉर्मली डेवलप कर सकती, फ्रूटिंग बॉडी तो बना लेंगी, लेकिन वो अपने आप से हेड से जर्मिनेट कहाँ कर पाएंगी, क्योंकि ऑस्मोसेंसर नहीं है, ऑस्मोसेंसर डेफिशिएंट है, तो नॉर्मली जर्मिनेट नहीं कर पाएंगी, तो इस कंडीशन में ये फॉल्स हो जाएगा, है ना।
फिर इसके बाद स्पोर फॉर्म्ड फ्रॉम एसीजी, जो स्पोर एसीजी से बनते हैं, formed from ACG deficient cells, जो स्पोर्स एसीजी डेफिशिएंट सेल्स से बनते will germinate irrespective of osmotic condition. अब ये कह रहे हैं कि अगर जो स्पोर्स ऐसे बन रहे हैं जो कि एसीजी डेफिशिएंट सेल्स है, एसीजी डेफिशिएंट सेल्स से जो स्पोर्स बन रहे हैं वो जर्मिनेट अगर करेंगे भी तो वो ऑस्मोटिक कंडीशन के इररिस्पेक्टिव होंगे, ठीक है। उनके वो जर्मिनेट तब मतलब कर रहे हैं तो उनके ऊपर ऑस्मोटिक कंडीशन वाली आ, मतलब कंडीशन नहीं लगी है, तब वो जर्मिनेट कर रहे हैं तो वो इररिस्पेक्टिव हैं। तो ये स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो गया है, तो हमारा क्या हो जाएगा, ए एंड डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। The cyclic AMP signaling play a very important role in development hmm, of Dictyostelium discoideum. Below are few statement related to it. अब बताइए इससे रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दिए उसी को बताना है आपको। पहला क्या है, every amoeba at the time of aggregation has potential to make, receive and relay cyclic AMP. तो ये सही है। अभी जिसके पास भी मीन्स जो भी अमीबा होते हैं उनके पास सबके पास ये कंडीशन होती है कि वो रिले कर सकते हैं साइक्लिक एएमपी को, सेंस कर सकते हैं। तो पहला वाला हमारा सही हो गया, पहले में तीन में सही पहला दिया, मतलब ए तीन में दिया हुआ। ACB mutant develop normally, ACB mutant develop normally but spore form appear glassy and are unable to germinate. तो पहली बात तो एसीबी कह रहा है कि डेवलप नॉर्मली, तो अगर एसीबी का म्यूटेंट है तो नॉर्मली तो वो डेवलप करेगा नहीं, हुँ? और फिर कह रहा है कि ऐसा ऐसा अपीयरेंस दिखाएगा, तो ये तो होगा नहीं, ये तो फॉल्स हो गया। The spore form by ACG mutant germinate in sorus itself, जो स्पोर्स एसीजी से बनते हैं म्यूटेंट से जर्मिनेट इन सोरस इटसेल्फ, तो जर्मिनेट कर रहे हैं करे सोरस इटसेल्फ मतलब कि वही स्पोर्स इटसेल्फ अपने आप से जर्मिनेट कर लेंगे, तो ऐसा तो नहीं होता क्योंकि सेंस करते हैं, है ना। द रेग ए, तो वो भी फॉल्स हो जाएगा। Reg A is an extra cellular phosphodiesterase, तो ये फॉस्फोडाइस्टरेज तो होता है। फिर इसके बाद क्या है, the cyclic AMP, cyclic AMP is continuously secreted by in the nanomolar amount during the aggregation. तो इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो हमारा क्या हो जाएगा, ए एंड डी।